सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का Cent Mobile ऐप और इसका हमारा ट्रांजेक्शन पिन हम भूल चुके हैं। तो सबसे पहले इसको रीसेट करने के लिए हम फॉरगेट क्रेडेंशियल इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे थर्ड नंबर एक ऑप्शन दिखता है अपने को, ट्रांजेक्शन पासवर्ड फॉरगेट वाला। इसमें हमें सी I F number enter करना है। सी I F number enter करने के बाद सबमिट ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। एक ओ टी पी आएगा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे, उस ओ टी पी को यहाँ पे एंटर करके प्रोसीड कर देना है। यहाँ पे हमें डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस मिलते हैं। अगर आपके पास डेबिट कार्ड अवेलेबल है तो सबसे अच्छा ऑप्शन यही आपको यूज़ लाएगा। हमारे पास एटीएम कार्ड या फिर डेबिट कार्ड है, हम इसमें एंटर कर देंगे डिटेल्स। बट आपके पास अगर नहीं है इनमें से कोई भी चीज़ तो आप सीधा आपकी ब्रांच में जाके टोकन जनरेट कर सकते हैं इस पर क्लिक करने का और सिक्स डिजिट का टोकन एंटर करके सबमिट करना है। बट हमारे पास एटीएम डेबिट कार्ड है, ये जो डिटेल पूछा है उसको हम एंटर करने के बाद सबमिट कर देंगे। डेबिट कार्ड का जो हमारा वैलिडेशन है वो सक्सेसफुल रहे, ओके कर देंगे। और सिंपली हमारा यहाँ पे जो नया ट्रांजेक्शन पासवर्ड हमें सेट करना था उसको हम यहाँ पे सेट कर देते हैं। कैसे सेट करना है उसका डिटेल्स यहाँ पे दिया है। अल्फ़ा न्यूमेरिक होना चाहिए, स्पेस नहीं है एंड कोई भी स्पेशल कैरेक्टर नहीं। एंटर होने के बाद सबमिट ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे एंड हमारा ट्रांजिशन पासवर्ड जो है वो सक्सेसफुली चेंज हो चुका है।